तो आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम लोग Bihar board class 12th का मैथ का question paper का रिव्यू करने वाले हैं जो 2023 के एग्जाम में पूछा गया है। और इसका एग्जाम जो है आज ही हुआ है फर्स्ट फरवरी को फर्स्ट सीटिंग में। और ये जो question paper है ये science और arts दोनों का question paper है और ये सेट बी है। आपके पास कोई भी सेट हो आप आंसर चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन जो पूछा गया है आप क्वेश्चन देख लीजिए, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B. Second question जो पूछा गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Third question का जो है राइट आंसर हो जाएगा option number A 150। Question number four का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा 13। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर हो जाएगा option number B 48। Question number six का राइट आंसर हो जाएगा option number A 2। Seven number question का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number B. Next question जो पूछा गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number D. Question number ten का राइट आंसर हो जाएगा option number A. Question number eleven का राइट आंसर हो जाएगा option number C. Question number twelve का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number fourteen का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फिफ्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सेवनटीन का राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number eighteen का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नाइनटीन का राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number twenty का जो है वो मैं श्योर नहीं हूं इसका आंसर। ट्वेंटी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ट्वेंटी टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 29 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 31 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number B. Question number 32 और 33 जो है इसका मैं आंसर श्योर नहीं हूँ। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 34 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 35 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 36 का राइट आंसर भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 37 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 38 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 39 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 40 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 41 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 42 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 43 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 44 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 46 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 47 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 49 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 50 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 51 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
52 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 53 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 54 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। 55 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 56 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 57 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 58 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 59 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 60 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 61 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 62 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 63 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। 64 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 65 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 66 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 67 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 68 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 69 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 70 का राइट, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 71 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 72 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 73 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 76 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 77 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 79 का राइट आंसर हो जाएगा option number C. Question number 80 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
81 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 82 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 82 का आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर जो 83 है इसका आंसर जो है वो मैं श्योर नहीं हूँ, तो इसको छोड़ करके चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो 84 है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 85 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 86 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 87 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 88 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 89 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 90 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 91 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 92 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 93 क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Question number जो 94 है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 95 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 97 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 98 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और लास्ट जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है 100 नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो चार क्वेश्चंस का आंसर जो है वो मुझे पता नहीं था, तो इसको छोड़ करके चलते हैं। बाकी जितने क्वेश्चंस का आंसर मैंने बताया है वो 100% सही है, आपको किसी प्रकार का कन्फ्यूज़न नहीं रहना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.